आज हम बात करेंगे लॉर्ड हार्डिंग के बारे में। भारत में इनका आगमन लॉर्ड मिंटो सिकेंड के बाद 1910 में हुआ। इनके कार्यकाल में ही जॉर्ज फिफ्ट और क्वीन मारी के राजा भिशेक के लिए दिल्ली दर्बार लगाया गया। इसी दिल्ली दर्बार में दो मुख्य घोषना की गई। पहला लॉर्ड करजन द्वारा किये गए बंगाल विभाजन को अंता समाप्त किया गया, इसके साथ ही बिहार और ओडिसा भी बंगाल से अलग हो गए। दूसरी घोषना के अनुसार भारत के राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट करने का निरनय लिया गया। इनके कार्यकाल में ही ग्रदर पार्टी की स्थापना सान फ्रांसिसको में लाला हर्दयाल के द्वारा की गई। राज बिहारी बोस ने लॉड हार्दिंग को मारने का असफर प्रयाज भी किया जो दिल्ली कांस्पीरेसी केस के नाम से भी मशूर है हाला की हार्दिंग इसमें घायल हो गए थे। प्रथम विश्वियुद्ध की शुरुआत भी इनके कार्यकाल में ही हुई थी।